नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं गर्मियों के कुछ फूल वाले पौधे आपको बताऊंगी जो बहुत तेज़ गर्मी में भी बहुत अच्छे खिलते हैं। और आज जो रिपोर्ट किए थे ना प्लांट्स बड़े-बड़े, उन सब का भी आपको अपडेट दूंगी कि वो कैसे हैं। और गार्डन की पूरी सफाई मैंने कर दी है, थोड़ी जगह भी चेंज कर दी है सभी गमलों की, स्टैंड वगैरह की। पेंट अभी मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, भयानक वाली गर्मी है। इतनी गर्मी में बहुत ही मुश्किल रहता है ये सब काम करना, तो इस सफाई करने में ही मेरा बहुत ज़्यादा मेहनत लग गई है। अभी गर्मी बहुत हो रही है। तो देखिए ये चीकू का प्लांट है जो रिपोर्ट किया था, इसको तीन दिन हो गए आज रिपोर्ट करे हुए और बिल्कुल ये ठीक है और बहुत ही खुश मुझे लग रहा है। इस पर काफ़ी सारे देखिए चीकू भी आ रहे हैं। तो आपके कमेंट्स थे काफ़ी कि जून में जैसे रिपोर्ट कर रहे हैं हम तो प्लांट कहीं ख़राब ना हो जाए। मुझे भी थोड़ा डर था, लेकिन प्लांट जब ख़राब हो रहे हों, उनको बहुत ज़रूरत हो बड़े गमले की, मिट्टी बहुत जल्दी इनकी सूख रही थी, इसलिए ज़रूरी था इनको बड़े गमले में लगाना, इसीलिए मैंने उस टाइम पर इनको लगाया और बहुत ही आराम से मैंने रिपोर्टिंग की थी। तो प्लांट बिल्कुल ठीक है और बहुत ही खुश है और बहुत ही बड़े गमले में अभी ये है, आराम से अब ये चलेगा और इसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। दूसरा जो प्लांट मैंने रिपोर्ट किया था वो मेरी मधुमालती की बेल थी, वो भी बहुत ही अच्छे से, बहुत ही बढ़िया तरह से खुश होकर चल रही है। उसको भी बड़ा गमला मिल गया है अभी और बहुत सारी ग्रोथ इसमें नई आई है देखिए, और बहुत जल्दी ये फैलने वाली है। तो ये भी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है, बढ़िया अच्छी तरह से सेट हो गई है। तीसरा प्लांट मैंने अंगूर की बेल लगाई थी, वो भी बहुत ही बढ़िया तरह से ग्रोथ करने लगी है और उसमें भी नई नई जो पत्तियां हैं वो निकलनी स्टार्ट हो रही हैं। तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं हुई है, सारे ही प्लांट बिल्कुल ठीक हैं जो भी रिपोर्ट किए थे। देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ी सी जगह चेंज कर दी है, दोनों स्टैंड यहाँ पर लगा दिए, बीच में एक स्टैंड लगा दिया है और कुछ इस तरह से हाँ इस मैंने प्लांट्स लगा दिए इस टाइम पर, तो ताकि थोड़ा सा पहले से चेंज हो गया है अभी। और गर्मी इतनी ज़्यादा है कि मैं आपको बता नहीं सकती, पचास के आसपास हमारे यहाँ का टेम्परेचर अभी चल रहा है। जो भी उत्तर भारत में होंगे उनको पता होगा इस टाइम पर बहुत तेज़ गर्म हवाएं और बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही है। देखिए अंगूर की बेल है, ये भी अच्छे से इसमें देखिए साइड से पूरी पत्तियाँ आने लग गई हैं, तो बहुत ही जल्दी जैसे बरसात आएंगी इसमें खूब अच्छे से ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो ये भी बढ़िया, इसको भी बड़ा गमले की ज़रूरत थी, बहुत ही छोटे गमले में लगी हुई थी, इस वजह से ये अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पा रही थी। तो दोस्तों अभी मैं आपको बताती हूँ गर्मियों के कुछ ऐसे प्लांट्स जो बहुत ही बढ़िया फूल गर्मियों में देते हैं, इस टाइम पर दे रहे हैं। चलिए आपको नीचे लेकर चलती हूँ। बहुत तेज़ धूप से इस समय हमें अपने प्लांट्स को बचाना है। जो भी तेज़ धूप में रखे प्लांट्स हैं वो फूल नहीं दे रहे हैं। तो जो भी ऐसे प्लांट हैं जो सुबह की धूप में रखे रहते हैं वो सभी फूल दे रहे हैं। देखिए ये हमारी बेल है कृष्ण कमल की, इस पर बहुत अच्छे फूल आते हैं पूरी गर्मी। दूसरा प्लांट गुड़हल, गुड़हल के जो प्लांट ऊपर है उन पर कम फूल आ रहे हैं, नीचे वाले पर बहुत बढ़िया फूल आ रहे हैं जिन पर सुबह की चार घंटे धूप आती है। ये है देखिए हमारा मोगरा का प्लांट। मोगरा का प्लांट भी सुबह की चार पाँच घंटे धूप सुबह सुबह की लेता है बस, तो बहुत ठीक है। ऊपर रखे हैं प्लांट, उन पर बहुत ही ज़्यादा कम फूल आ रहे हैं और इस टाइम पर वो बस अपनी जान ही बचा रहे हैं। तो इस टाइम पर प्लांट्स को ऐसी जगह पर रखें जहाँ उनको सुबह की धूप मिले या फिर नेट लगा के दो तीन बार छिड़काव करें और ठंडे पानी से स्प्रे करें। टंकी का पानी तो बिल्कुल भी मत दीजिए। मैंने भी अपने प्लांट्स के लिए बिल्कुल Summer का ठंडा पानी का पूरा इंतज़ाम किया है ताकि उन पर मैं स्प्रे कर सकूँ, उनको दे सकूँ, क्योंकि गर्मी से वैसे ही गल, गमले और मिट्टी गर्म हो जाती है, उनको ठंडा पानी देते हैं तो उनको थोड़ा अच्छा लगता है, तो ठंडा पानी हमें देना है। सदाबहार भी इस समय के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन हमें तेज़ धूप और ज़्यादा पानी से इसको बचाना है। कॉस्मोस इस टाइम पर हम लगा सकते हैं, अच्छे फूल देता है और टिकोमा भी इस समय पर बहुत बढ़िया फूल दे रहा है। तो दोस्तों देखिए, गर्मी बहुत ज़्यादा है, जो भी बहुत ज़्यादा गर्म वाले इलाके में रहते हैं उनको पता होगा इस समय पर अपने प्लांट्स को बस बचाने की कोशिश कीजिए। जून की भयानक गर्मी से अगर ये बचे रहे तो फिर अच्छे से ग्रोथ करते रहेंगे, बरसात का मौसम आ जाएगा, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों, अगर आप अच्छी क्वालिटी का vermicompost अपने प्लांट्स के लिए चाहते हैं तो आप हमारी website से ऑर्डर कर सकते हैं। ये हमारे ही फार्म पर बन रही है, बहुत ही प्योर एकदम बढ़िया क्वालिटी की vermicompost है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, bye.